हमारे खुद के रिलेशंस बिखर गए। हमारे वहाँ kashmir में हम सब एक साथ रहते थे, लेकिन माइग्रेशन के बाद हम अपने भाई भाई से नहीं मिल मिल रहा है, क्योंकि कोई किसी स्टेट में है, कोई कहीं है, जहाँ एक साथ रहते थे। यही नहीं, एजुकेशन, हमें जहाँ हमें हमारे पास सर्टिफिकेट्स नहीं थी, जब हम वहाँ से निकले रातों, जैसे आपने मूवी में देखा होगा, रातों रात ट्रक्स में कैसे गए, जो जो सामान हाथ आया वो उठा के बस निकल गए। तो ये तो सवाल ही नहीं था कि हम सर्टिफिकेट्स लेके, तो अगर प्रूफ चाहिए, आप कह रहे हैं कि ये मूवी में सच है कि नहीं, हमसे ज़्यादा और सच क्या कि हमारे पास, हमारे जो स्कूल्स में पढ़े हैं आप उनसे पूछ लीजिए, हमारे पास तो सर्टिफिकेट्स ही नहीं थी। इससे बड़ा सच क्या कि ये मूवी में हम कुछ भी नहीं लेके आए, ज़ीरो से हमने फिर से स्टार्ट किया। स्कूल्स में, मैंने माइग्रेंट स्कूल में, हमारे को माइग्रेंट्स कहते थे अपने ही स्टेट में, जबकि हम और किसी स्टेट में भी नहीं गए थे, जम्मू में गए थे। J and K is the one state, but still we were called migrants. और हमारे को बोलते थे, हम इवनिंग शिफ्ट में पढ़ते थे, बोलते थे ये माइग्रेंट स्कूल में पढ़ रहे हैं। इससे बड़ा सच क्या है? मैं खुद हूँ, सर्टिफिकेट कुछ भी नहीं है, तो that that is the proof. Migrant school में इवनिंग में हम जाते थे शाम के, क्योंकि वो स्कूल ख़त्म होता था, फिर हमारा स्कूल। ये हमारे को पता है हमारे माँ बाप ने कैसे हमें पढ़ाया, किन कंडीशंस में, ना खाने को कुछ, जो भी हमें, जो भी प्रॉपर्टी या कुछ भी था वहाँ, कैसे हमने बेच बेच के मेरे हमारे पेरेंट्स ने हमें पढ़ाया है ताकि हम लाइफ में कुछ करें। खाना वो बेचारे नहीं खाते थे एक टाइम पे, बट माइग्रेंट स्कूल में पढ़ पढ़ के हम आज जो भी बने हैं, आज स्टैंड हो रहे हैं। So thanks, I am thankful to Vivek Agnihotri ji जो उन्होंने ये मूवी बनाई। प्लस मैं ये बताना चाहूँगी, जब हम स्कूल से आते थे, हमारे को ये बताया जाता था, ये भी एक टॉर्चर था हमारा। स्कूल से आते सब बोलते थे ये कश्मीरी, ये भागे हुए हैं वहाँ से, ये कश्मीरी देखो, हंसते थे हम पे। I am thankful कि सब लोगों को पता लगा कि हम भगोड़े नहीं है, भागे, हम हमें क्यों निकले, रीज़न आप देखो मूवी में क्या रीज़न है। कितनी सारी स्टोरीज़ आपको कितनी फैमिली से मिलेंगी हमारे साथ। हम तो, हमारा तो एक पार्ट है कि हम कैसे निकले, लेकिन मैं चाहूँगी कि ज़रूर ऐसी मूवीज़ बने, सबकी स्टोरी सुनी जाए।
आपको क्या लगता है कि सच तो सामने आ गया, इसका हल क्या होगा?
सच तो सामने, मैं बस ये
सच तो सामने आ गया, आप अब क्या होगा? क्या kashmiri pandit आपको लगता है कि आने वाले समय में कभी भविष्य में वहां जाके बस पाएंगे? सोम नहीं तो इनकी अगली पीढ़ी, क्या इनकी अगली पीढ़ी वहां खुली हवा में सांस लेगी? अगर ऐसी व्यवस्था हम नहीं कर पा रहे हैं तो फिल्म भी फिर बेमानी हो जाएगी।
एग्जैक्टली, मैं यही चाहती हूँ कि ये बातें हमारे यहाँ यहीं तक ना सीमित रहे, बस मूवी तक, कि मूवी इसका भी जो है ख़त्म हो जाएगा, मूवी का भी जो अभी चल रहा है इसका पॉपुलैरिटी ये ख़त्म होगी तो हमारी बात भी फिर से दब जाएगी। अब मैं चाहती हूँ कि ये जो अब उठ गया ये मुद्दा, ये पूरी तरह से सॉल्व हो प्रॉब्लम।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेसबुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।